हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज की डेट में बात करने वाले हैं आईटीआई परीक्षा 2022 की कब होगा और ITI First Year और सेकेंड ईयर के जितने भी छात्र हैं जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है उनका एग्जाम कब होने वाला है। सभी जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि एक बहुत ही बड़ी यहाँ पर कन्फ्यूजन हो रही है। क्योंकि एक बार नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि आपका जो एग्ज़ाम होगा अगस्त में होगा और अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि जो आईटीआई छात्रों की परीक्षा होगी वो अप्रैल मंथ से शुरू होगी। तो जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो कमेंट में पूछ सकते हैं या आप इस वीडियो को क्लियर देखकर आप समझ सकते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो कब होने वाला है। तो चलिए मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाता हूँ बिल्कुल प्रूफ के साथ। तो आप जैसे आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन मैं टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड भी करना चाहते हैं तो डाउनलोड कर लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया 8 अप्रैल 2022 को, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसमें साफ तौर पे कहा गया है all state director of state, मतलब कि जितने भी आईटीआई के यहाँ पर डायरेक्टर है सभी राज्यों के, उन सभी के लिए सूचित किया गया है कि सब्जेक्ट डीजीटी और यहाँ पर schedule of special CBT examination for left over regular training under annual pattern पर जितने भी छात्र हैं जो यहाँ पर रेगुलर ट्रेनिंग मतलब कि रेगुलर जो यहाँ पर छात्र हैं उनका सेशन यदि 2018 से 20 या 2019 से 21 सेकेंड ईयर है या 19 से 20 एंड 20 से 21 वन ईयर या 6 मंथ का कोर्स कर रहे हैं, उनका जो एग्ज़ाम होगा वो कब से होगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 12/4/2022 से उनका एग्ज़ाम होगा। और यहाँ सॉरी जो आपका एग्ज़ाम होगा फेज के अंतर्गत होगा और जो आपका हॉल टिकट जो जनरेट होगा वो 12/4/2022 से 14/4/2022 तक होगा और जो आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा 25/4/2022 से 17/5/2022 तक आप सभी का एग्ज़ाम जो है ख़त्म कर दिया जाएगा। ये यहाँ पर आईटीआई की तरफ से नोटिस जारी की गई है। ध्यान रखिएगा, इसमें केवल रेगुलर छात्र ही यहाँ पर एग्जाम देंगे। जिन छात्रों का बैक लगा या किसी कारण जो छात्र का एग्जाम छूट गया है उनका जो एग्जाम होगा वो अगस्त माह में होगा। इसमें जो एग्जाम होने वाला है, जो छात्र यहाँ पर रेगुलर हैं उन्हीं छात्रों का यहाँ पर एग्जाम कराया जाएगा। तो बिल्कुल आप तैयार हो जाइए, जितने भी छात्रों का एग्जाम होने वाला है 25 तारीख से, ठीक है। फेज वन के अंतर्गत यहाँ पर कुछ परीक्षाएँ कराई जाएगी जो कि फेज वन के अंतर्गत 25 से आपका 30 तक चलाया जाएगा और फेज टू के अंतर्गत आपका 6/5/2022 से 10/5/2022 तक आपका एग्जाम चलेगा और फेज थ्री में आपका 13/5/2022 से 17/5/2022 तक आपका एग्जाम चलेगा। ध्यान रखिएगा।
और जो छात्र यहाँ पर फेल है मैं उनको बता देता हूँ, यदि आप इंजीनियरिंग ड्राइंग में फेल थे, दो या तीन नंबर से आपका बैक लगा था तो आपको प्रमोट कर दिया गया। अभी मैंने एक नोटिस के तौर पर भी आपको जानकारी दिया है, जो कि गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया कि जितने भी छात्रों का इंजीनियरिंग ड्राइंग में यदि उनका नंबर बारह से यदि सोलह नंबर है तो उन छात्रों को सत्रह नंबर देकर पास कर दिया गया है। तो आप एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, यदि आपका भी इंजीनियरिंग ड्राइंग में बैक लगा होगा, बारह से सोलह नंबर होगा तो आपको पास कर दिया गया है। यहाँ पर कोविड के कारण जो आपका पढ़ाई का प्रक्रिया पूरा नहीं होने के कारण आप सभी को सत्रह नंबर पासिंग मार्क देकर आपको पास कर दिया गया। तो ये आईटीआई छात्रों के लिए काफ़ी अच्छी बात है। यदि आप भी आईटीआई के छात्र हैं तो आप ज़रूर अपना रिजल्ट चेक कीजिएगा। यदि आपको ऐसा लग रहा हो कि हमारा इंजीनियरिंग ड्राइंग में इतना नंबर था, इसी कारण हमने फेल हुआ था, तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। कोई भी अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी भी मिल जाएगी।